ओम साईं राम, आपका मेरे channel secret recipe with LAXMI में स्वागत है। आज हम बनाएँगे SALAD sandwich। इस सैंडविच को बनाने के लिए मैंने लिए हैं यहाँ चार स्लाइस ब्रेड के। मैंने यहाँ वाइट ब्रेड का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। इस ब्रेड के किनारे हमें कट कर के लेने हैं। इस तरह सारे ब्रेड के हमें किनारे कट करके लेंगे।
waightloss जर्नी में इस सैंडविच को मैं हफ्ते में दो से तीन बार खाती थी और अभी भी खाती हूँ। इन ब्रेड के स्लाइस के किनारों को हमें फेंकना नहीं है, उसको एक मिक्सर जार में डाल देंगे। उसमें हमें हरी मिर्ची दो से तीन डालेंगे, आप चाहें तो ज़्यादा भी डाल सकते हैं। आधा इंच अदरक, एक चम्मच जीरा, जीरा यहाँ रोस्टेड नहीं है, और रफली कटा हुआ प्याज, एक छोटा प्याज लेंगे और एक कटोरी हरा धनिया, उसी में दो चम्मच पीनट्स यानी मूंगफली के डाल देंगे, नमक स्वाद के अनुसार और आधा चम्मच नींबू डाल के, पानी थोड़ा डाल के हम मिक्सर ग्राइंडर में इस चटनी को मिक्स करके लेंगे। एक प्लेट में मैंने चुकंदर बॉईल करके और आलू बॉईल करके और खीरा यानी कुकुम्बर कट करके और प्याज, ये सबको कट करके एक प्लेट में रख दिया है। दो स्लाइस लेंगे ब्रेड के, उसके ऊपर टोमेटो केचप डाल के उसको अच्छे से किनारों तक फैलाएँगे और दूसरे स्लाइस पे हम बटर डाल के उसको लगाएँगे। जिस स्लाइस पर टोमेटो केचप लगाया था उस पर ग्रीन चटनी लगाकर इस ग्रीन चटनी को इसके ऊपर अच्छे से फैलाएँगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। उसी स्लाइस पर कुकुम्बर के स्लाइस रख देंगे, उसके ऊपर प्याज और बॉयल किया हुआ चुकंदर, उसी के साथ आलू और उसके ऊपर हम फिर से ग्रीन चटनी लगा के और सॉस लगा के इसको अच्छे से फैलाएँगे। यहाँ तक हम ये waightloss जर्नी तक खा सकते हैं, लेकिन अगर आपको बच्चों के लिए बनाना है तो इसके ऊपर आप चीज़ भी डाल सकते हैं और इसको थोड़ा प्रेस करके लेंगे। इस तरह बचे हुए सारे स्लाइस को हम ग्रीन चटनी और SALAD से सेट करके ले लेंगे और सैंडविच बनाएँगे। इस सैंडविच को हम दो हिस्सों में कट करके लेंगे। इसके ऊपर चीज़ डाल के आप बच्चों को भी खिला सकते हैं। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करना ना भूलें।